नमस्ते माई यूट्यूब फैमली तो कैसे हैं आप सब? I hope you all are fit and doing great in your life. तो आज की इस टुटोरिल वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्कोट्स के बारे में स्कोट्स करने का सही तरीका क्या है और स्कोट्स के बेनिफिट्स क्या होते हैं? वैसे तर स्कोट्स करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं लेकिन आइए बात करते हैं कुछ जरूरी बेनिफिट्स के बारे में तो पहला बेनिफिट्स जो स्कोट्स करने का है वो ये है कि ये एक बहुत अच्छी fat loss exercise है दूसरा ये हमारी core को बहुत strong करता है और तीसरा और सबसे बढ़ा बेनिफिट्स ये हमारी legs की strength को बहुत बढ़ा देता है तो आईए अब सीखते हैं squats करना सबसे पहला और जो basic step है squats करने में वो है कि आपको आपकी heels और toes दोनों ground से touch रखने है दूसरा अब बात करते हैं कि हमें gap कितना रखना होता है अपने legs के बीच में तो वो आप रख सकते हैं जितने आपके shoulder की length होती है उसके हिसाब से आप paddle रख सकते है shoulder की length अब कुछ लोग क्या करते हैं बहुत बड़ी गल्ती करते हैं कि अपने toes से आगे ले जाते हैं squats करते हुए अपनी knees को जो कि एक बहुत गलत तरीका है अगर आप ऐसे जाएंगे तो ये गलत posture है और आपको knee pain भी हो सकता है तो अब सही तरीका क्या है वो है कि जब भी आप नीचे जाएं तो आपकी knees आपके toes से आगे नहीं जानी चाहिए वो toes से हमेशा पीछे रहनी चाहिए दूसरी चीज to the ground अब दूसरी चीज आप hands की position यहां भी रख सकते हैं यहां भी रख सकते हैं except to you कि आप कहां रखना चाहते हैं अब जो दूसरी बहुत ज़रूरी चीज है वो है कि आपको आपकी chest up रख ली है सामने की तरफ neck आपकी सीधी रहेगी और नजरें बिलकुल सामने और hands should be tight क कि आप एक tight position में आपकी core tight होनी चाहिए आपकी knees की cell उपर की तरफ थाए आपको feel होगा कि आप squats कर रहे हैं तो यह एक सही posture है squats करने का जो आपको नहीं कर रहा है वो है कि आपको आपकी knees toes से आगे नहीं लेके जानी है तो आइए देखते हैं कि squats होता कैसे हैं हुआ है so let's start one and two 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 तो जैसे कि आप देख रहे होंगे कि मेरी knees toes से आगे नहीं जा रही है मेरी chest बिल्कुल tight है मेरे hands tight है मेरी neck और मेरी नजर बिल्कुल सामने है straight है तो आपको भी यही से apply करना है और यहीं एक सही तरीखा है सही squats करने का और यह सच बताओं तो आपकी legs की strength को बहुत जादा बढ़ा देता है एक बार सामने से देखते हैं one it's up to you कि आप ऐसे रखना चाहते है let's do it with it तो सामने next CD eyes सामने now go one and two one and two one and two शुरुवात के दिनों में आप टैन रिपिटिशन चे शुरू कर सकते हैं और तीन सेट उसके कर सकते हैं तो आई एक बार एक सेट पूरा करते हैं one two three four five six seven eight nine and ten तो यह था आज स्कोर्ट के बारे में I hope आप सब को यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तिल एन कीप लविंग कीप नएक शेरिंग फिट बीट